सुनील जी 18 जून को चंडीगढ़ आ रहे हैं। अगर आप सुनील जी से मिलकर अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आज ही अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। Contact nine double seven nine one four two one four two. Sunil ji 18 जून को चंडीगढ़ आ रहे हैं। अगर आप सुनील जी से मिलकर अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आज ही अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। Contact nine double seven nine one four two one four two.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ कविता सिंह और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम the Astro OPD, जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे एस्ट्रोलॉजर सुनील कुमार जी के साथ, जो बताते हैं हमारे ग्रहों के बारे में, हमारी कुंडली में क्या चल रहा है, क्या होने वाला है और कैसे इस चीज़ को हम बदल सकते हैं। फिलहाल दोस्तों कहते हैं ना, हम हर चीज़ नसीब के ऊपर छोड़ देते हैं, लेकिन कहते हैं कि अपने हाथों की लकीरों को क्या देखते हो, नसीब तो उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते। फिलहाल दोस्तों हमारा ये जो आज का टॉपिक वो भी नसीब के ऊपर ही रहेगा कि हम किस तरह से अपने नसीब को बदल सकते हैं। क्या वाकई में हमारी कुंडली में ऐसा कुछ है जिससे हम आ, कुछ चेंजेस लाकर अपने नसीब को बदल सकें? गरीबी से हम कैसे छुटकारा दिला सकते हैं, किस तरह से हम निजात डाल सकते हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं आज एक बार फिर से एस्ट्रोलॉजर सुनील कुमार जी। सुनील जी, सबसे पहले स्वागत आपका हर बार की तरह।
शुक्रिया जी, Thank you.
सुनील जी, नसीब के ऊपर हमारा आज का टॉपिक रहेगा क्योंकि बहुत सारे हमारे दर्शक के हाँ जी कहते हैं ना, जो अमीर है वो और ज्यादा अमीर बनता जा रहा है दिन ब दिन, और जो गरीब है वो बेचारा गरीब का गरीब ही है, <laughs> क्या करे क्या ना करे।
जी जी देखिए, नसीब को बदलना पहले तो बहुत ही मुश्किल है। ये बात सुनने में बड़ी अटपटी लगती है कि नसीब भी बदला जा सकता है, तो मेरा जवाब ये है कि नसीब भी बदला जा सकता है, क्योंकि नसीब जब एक बार ईश्वर ने जो लिख दिया वो तो लिख दिया, लेकिन मैं बार बार कहता हूं कलम नहीं तोड़ी, भाग्य आपको खुद बनाना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, उसके बाद जाके भाग्य सीधा होता है।
हम्म जी। हम्म जी। हम्म
आपने देखा होगा कई बार लोग एफर्ट्स करते हैं, लोग बहुत कोशिश करते हैं और उसके बाद आज उसकी पोजीशन ये होती है, लेकिन कुछ सालों बाद वही इंसान ऐसी तरक्की कर चुका होता है, दुनिया कहती है कि ये बंदा तो कुछ भी नहीं था, लेकिन आज की डेट में इस बंदे के पास हर चीज़ है, पता नहीं कहाँ से पैसा आया है, शायद इसने कोई डाका मारा है, शायद इसने कोई चोरी की है, लेकिन चोर कभी अमीर नहीं होते, ना ही डाका मारने वाले कभी अमीर होते हैं।
हम्म जी
सिंपल सी बात है। भाग्य बदलने के लिए कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं। मैं आपको आज बताऊंगा कि भाग्य बदला कैसे जा सकता है।
देखिए, कुंडली में आपके हर चीज है, हर सीक्रेट कुंडली के अंदर है। ये जो बारह बॉक्सेस, बारह खाने आप देखते हैं जो आपको समझ नहीं लगते, और कुछ लोग इसको समझना शुरू कर चुके हुए हैं, कुछ लोग समझते भी हैं, लेकिन आधे से ज़्यादा लोगों को पता ही नहीं है कुंडली के अंदर होता क्या है, कैसे देखी जाती है। इसके अंदर ही सारे सीक्रेट हैं। आपका अमीर होना, आपका गरीब होना, आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आनी, आपकी ज़िंदगी में कोर्ट केसेस आने, आपकी ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े, हर चीज़ कुंडली के अंदर है। भाग्य कैसे बदला जाएगा? भाग्य बदलने के लिए कुछ खास ग्रह होते हैं जिनका हमें ध्यान देना पड़ता है, कुछ खास घर होते हैं कुंडली में जिनको बहुत ध्यान से देख के उनका एनालाइजेशन करना पड़ता है और उसके बाद उपाय बताने पड़ते हैं और वो उपाय करने पड़ते हैं, फिर जाके भाग्य बदलने की बारी आती है।
हम्म।
देखिए, कुंडली का पहला घर जो कि आप खुद हो, जिसको हम कहते हैं कि ये बंदे का, इंसान का शरीर है, इंसान की का अपना आ, आप है।
हम्म।
इसको हम बाकी के ग्यारह घरों के साथ जोड़ के देखते हैं कि इंसान पूरी जिंदगी में करेगा क्या। मैं बात करूंगा दूसरे घर की। दूसरा घर, दूसरा घर जो कि धन का घर होता है, कुटुंब का घर होता है, जिस घर में आप रहते हो उस घर की बात की जाती है दूसरे घर से। पैसा जो होता है दूसरे घर से देखा जाता है। इसके साथ साथ हमें बाकी घर भी चेक करने पड़ते हैं। वो बाकी घर कौन से हैं? सेवंथ हाउस आपके करियर का हाउस, दसवां घर आपका प्रोफेशन जो होगा, नौवां घर आपका भाग्य, और ग्यारहवां घर जिससे आपकी जो इच्छाएं हैं उनकी पूर्ति होगी। आज की डेट में क्या हो रहा है, लोग सिर्फ कुछ दो प्लेनेट देखते हैं, अच्छा गुरु की पोजीशन ये है, शुक्र की पोजीशन ये है, सुख मिलेगा या नहीं मिलेगा डिसाइड करके आपके हाथ में पकड़ा देते हैं कि आपकी ज़िंदगी में तो स्ट्रगल ही होने वाली है, आपकी ज़िंदगी में तो धक्के खाने लिखे हुए हैं। ऐसा नहीं होता। कुंडली देखना बहुत ही मुश्किल काम है, ये हर इंसान के बस का काम नहीं है।
हम्म।
जब हम दूसरे घर की बात कर रहे हैं तो दूसरे घर का सुख जो होता है वो दूसरे से अगला नेक्स्ट घर, तीसरा घर, उसका सुख तीसरे घर से देखा जाएगा। जब हम चौथे घर की बात करते हैं, सुख स्थान, जो आपकी जिंदगी में सुख आपको मिलने हैं, जो आप भाग्य में लिखा के लेके आए हो, क्या वो आपको सुख मिलेंगे? सुख कोई भी हो सकता है, चाहे वो माँ का सुख हो सकता है, पिता का सुख हो सकता है। जब आप छोटे हो तो आपको माँ का सुख चाहिए, जब आप थोड़े से बड़े होते हो आपको बाकी के लग्जरी सुख चाहिए, आपको पिता का सुख चाहिए, आपको हर चीज़ का सुख चाहिए, आपको पत्नी का सुख चाहिए, आपको बच्चों का सुख चाहिए।
हम्म।
देखिए, चीज़ें कई बार ज़िंदगी में मिल जाती हैं लेकिन उनका सुख नहीं मिलता। बहुत सारी दुनिया में लोग ऐसे बैठे हुए हैं जिनके पास औलाद भी है, जिनके पास पैसा भी है, जिनके पास हर चीज़ है, लग्जरी की हर आइटम उनके घर के अंदर है, लेकिन सुख नहीं है, चैन नहीं है।
हम्म।
इस करके चौथा घर जो होता है कुंडली का, वो सुख स्थान होता है, उससे हर तरह का सुख देखा जाता है। इसके बाद मैं बात करूंगा सतवें घर की, जो आपके करियर को डिसाइड करता है।
हम्म।
जिंदगी में आपको कैसे लोग मिलेंगे, जिंदगी में आपको कैसे लोगों से आपका हाथ जुड़ेगा जो आपको ऊंचाई की तरफ लेके जाएंगे, ये सातवें घर से देखा जाता है।
पॉलिटिकली अगर देखा जाए तो पॉलिटिक्स में के लिए भी सातवें घर को देखा जाता है, क्योंकि ये घर है मासिस का, क्राउड का। कितनी दुनिया आपके इर्द गिर्द होगी, कितनी दुनिया आपको फॉलो करेगी, कितनी दुनिया आपके पीछे लगेगी, या कितनी दुनिया आपकी बात मानेगी, ये सातवां घर होता है।
हम्म।
भाग्य स्थान को देखना सबसे जरूरी है। आज क्या हो रहा है, सिर्फ भाग्य स्थान को देखा जाता है और भाग्य बता दिया जाता है, लेकिन भाग्य स्थान के साथ बाकी चीजें भी जुड़ी है। सीधी सी बात है, पैसा है तो सुख भी आएगा।
हम्म, हम्म,
कई बार क्या होता है, पैसे के साथ सुख नहीं आता, लेकिन यहां मैं बात करूंगा पैसा है तो सुख भी आएगा। अगर आपका दूसरा घर एक्टिवेट है, उसके साथ अगर नौवें घर का कोई संबंध बन रहा है तो आपके भाग्य में पैसा भी आएगा, आपके भाग्य में सुख भी आएगा। मैं बात करूंगा गरीबी वाले जो योग होते हैं, गरीबी वाले योग वो होते हैं जब आपका लगन का लॉर्ड, लगन लॉर्ड होता है पहले घर का जो ग्रह जिसमें फॉल कर रहा होता है उसको हम लगन लॉर्ड कहते हैं। जो राशि लिखी होती है उसका लॉर्ड कहाँ बैठा है, अगर वो लॉर्ड किसी गलत जगह बैठा हुआ, गलत जगह मतलब कि अगर छठवें, आठवें और बारहवें घर में बैठा हुआ है तो भी गरीबी के योग बन जाते हैं। लेकिन इसको हूबहू अपनी कुंडली के साथ मैच मत कीजिए, क्योंकि आप, आप सिर्फ यहाँ ग्रह की बात कर रहा हूं, लेकिन वो किस नक्षत्र में बैठा हुआ है या किस राशि में बैठा हुआ है, ये कुंडली आपकी देख के कोई अच्छा एस्ट्रोलॉजर आपको बता सकता है।
हम्म।
आप इसको हूबहू मैच मत कीजिए। मैं सिर्फ आपको एक मोटे-मोटे योग बता रहा हूं कि ये योग बड़े खतरनाक होते हैं। ये योग अगर आपकी कुंडली में होते हैं तो आपको इसको रेक्टिफाई कराना पड़ेगा। नसीब कैसे बनेगा? नसीब तब बनेगा जब आप खुद अपनी कुंडली दिखाएंगे किसी को और उसके उपाय लेंगे और वो उपाय करेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है। कई बार बहुत एक, आ, मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, आपको ईजिली समझ लग जाएगा। अगर कोई साधु या संत आपको शराब के ठेके पे खड़ा मिलता है तो क्या आप उसको उस नज़र से देखेंगे, या उसकी फिर प्रेजेंस गलत होगी कि वो इंसान गलत जगह खड़ा है?
हम्म। जी।
उसकी जो इस, एक साधु को इज्जत दी जाती है वो इज्जत आपके मन में नहीं आएगी। सिमिलरली ग्रह जो होते हैं इसकी प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा काउंट करती है, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर कुटुंब स्थान का मालिक कहीं ऐसे घर में बैठ जाए जो दरिद्र योग बना दे, घर में गरीबी नहीं जाएगी। जितना मर्जी जोर लगा लीजिए, जहां मर्जी उपाय करा लीजिए, जितने मर्जी आप जेमस्टोन डाल लीजिए, जितने मर्जी उपाय कर लीजिए, उपाय करने से गरीबी दूर नहीं होगी। आपको पहले देखने वाला ऐसा होना चाहिए जिसको पता है कि इस कुंडली में ये योग गंदा वाला एक योग बना हुआ है। मैं गंदा योग इसलिए बोलता हूं, गरीबी किसी को पसंद नहीं है, कोई इसको अपने पास भी फटकने नहीं देना चाहता। इसलिए इस घर के जो सेकंड हाउस का लॉर्ड होता है उसकी प्लेसमेंट बहुत जरूरी है देखने की, कहाँ प्लेस कर रहा है, किस राशि में प्लेस है, किस नक्षत्र में प्लेस है। फिर आप अपने भाग्य का डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना है। कई बार इंसान सारी जिंदगी निकाल देता है, सारी जिंदगी मेहनत करता, करता रहता है, लेकिन एंड ऑफ द डे उसके हाथ में कुछ नहीं बचता।
उसके हाथ में कोई भी जो होती है, कोई पैसा नहीं होता, कोई औलाद का सुख नहीं होता, इंसान अकेला रह जाता है। ये योग मैंने देखे हुए हैं, ये ऐसे लोग मेरे पास आते हैं जो एंड में आके कहते हैं कि हमने सारी ज़िंदगी बिता दी है, लेकिन सर कुछ नहीं बना। बहुत मेहनत की, बहुत ऑनेस्टी दिखाई हमने, बहुत भगवान के आगे माथे टेके हैं, मंदिर भी गए हैं, हर जगह गए हैं, लेकिन आज हमारे पास कुछ नहीं है।
हम्म।
ये योग होते हैं, दरिद्र योग होता है, ये तो किसी कुंडली में होना ही नहीं चाहिए, लेकिन ये होता है। इसको चेक करवा के इसको ठीक कराना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक छोटी सी रेमेडी देने लगा हूँ, जिसके घर में गरीबी रहती है वो इंसान एक छोटा सा काम करे। काम ये करना है कि सुबह उठ के अपनी हथेलियों को देखो आप अपनी, क्योंकि हथेलियों में लक्ष्मी होती है, शास्त्र कहते हैं हथेली में लक्ष्मी होती है। सुबह उठ बेड से नीचे पैर रखने से पहले अपनी हथेलियों को देखिए और तीन बार देख के तीन बार चूमिए, उसके बाद राइट साइड वाला पैर ज़मीन पर रखिए, आपके घर से गरीबी जानी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ मैं आपको पहले भी एक प्रॉमिस किया था, मैं अभी एक प्रॉमिस कर रहा हूँ कि एक कुछ चीज़ ऐसी तैयार कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे बहुत लोगों ने ये चीज़ बोली है कि बहुत कॉमन एक चीज़ देखी गई है, काफ़ी लोग आते हैं, सर हमारे घर में बरकत नहीं है, पैसा हमारे हमारे घर टिकता नहीं है, हमारे घर में लक्ष्मी जो है बिल्कुल स्थायी नहीं है, हमारे घर में पैसा आता थोड़ा सा है, आने का रास्ता थोड़ा सा है, लेकिन जाने का रास्ता इतना बड़ा है कि हमारे पास सैलरी आज यहाँ आई है, चार दिन बाद ही सैलरी खत्म है।
जी। हम्म। जी।
ये होती है आपकी कुंडली के अंदर जो फिक्स्ड एसेट्स और जो फिक्स्ड अमाउंट होती है, आपके बैंक की सेविंग्स होती हैं, उसके योग। कई बार आपकी कुंडली में सेविंग के योग नहीं होते, आप जितना मर्जी पैसा जोड़ लीजिए, कोई ना कोई मुसीबत ऐसी खड़ी हो जाएगी, आपको सारा का सारा पैसा निकाल के वहां देना पड़ेगा।
हम्म। जी।
कोई बीमारी ऐसी आ जाएगी, आपको पैसे निकाल के सारे देने पड़ेंगे, सारी सेविंग खराब हो जाती है। ये योग नहीं होनी चाहिए कुंडली में। मैं पहले भी प्रॉमिस कर चुका हूं, मैं अभी प्रॉमिस कर रहा हूं, क्योंकि इसको मुझे ढूंढते हुए बहुत टाइम लग गया है, मुझे काफ़ी टाइम लग गया है, मैं काफ़ी विद्वानों से मिला हूं जाके, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक चक्कर हमने काट लिया है, और कुछ चीज़ें मेरी जो रह गई हैं मिलने वाली, अगर वो चीज़ें मिल जाती हैं तो एक ऐसी चीज़ बना के आपको दे दूंगा कि आपकी ये शिकायत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी कि हमारे घर में पैसा नहीं टिकता, क्योंकि लक्ष्मी वहाँ आती है जहाँ पे उसको कोई चीज़ पसंद हो, उनके मतलब की चीज़ वहाँ पड़ी हो, वहाँ पैसा टिकता है।
जी। हम्म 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 हम्म।
लक्ष्मी वहाँ आती है जहाँ पे उनके पसंद की चीज़ें पड़ी हो। आपको दो चार चीज़ें तो पता है कि हमने ऐसे लक्ष्मी को खुश करना है वैसे, लेकिन आपको ये नहीं पता शास्त्र क्या कहते हैं, कितनी चीज़ें आपको घर में रखनी होंगी तो फिर लक्ष्मी खुश होगी और आपके घर पैसा टिकेगा भी और पैसा आएगा भी, आने का रास्ता खुल जाएगा और जाने का रास्ता बहुत शॉर्ट हो जाएगा, फालतू आपके पैसे नहीं लगेंगे।
जी। हम्म।
ये अभी मैं इसको डिस्क्लोज नहीं करना चाहता क्योंकि अभी ये चीज़ बन रही है, बहुत ही सीक्रेट है, और जब ये बन जाएगी तो हम आपको ये ज़रूर इसको प्रेजेंट करेंगे, लेकिन ये जाएगी उसके घर में जिसकी किस्मत अच्छी होगी, जिसके घर में पैसा टिकना होगा उसके घर जाएगी, ये उस आम बंदे के घर जा ही नहीं सकती, क्योंकि लक्ष्मी जाती वहाँ जहाँ उसको खुशी हो।
हम्म। जी।
तो कुछ चीज़ें इकट्ठी कर रहे हैं, कुछ चीज़ें मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे मिल जाएं, कुछ तो मिल चुकी हैं, कुछ तो बड़ी कॉमन चीज़ें हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ी दुर्लभ हैं, वो हमें बाहर से मंगवानी पड़ रही हैं, कुछ पहाड़ों से, कुछ हिमाचल साइड से, कुछ उत्तरांचल से, कुछ हमें साउथ से मंगवानी पड़ रही हैं।
हम्म हम्म हम्म।
वो करके कुछ चीज़ आपको तैयार करके हम बताएंगे कि लक्ष्मी किससे प्रसन्न होती है। फिर अब उसको आप चीज़ को यूज़ करेंगे, पैसा भी आएगा और जो आपकी गरीबी के योग है ये खत्म हो जाएंगे। लेकिन इसको थोड़ा सा भी वक्त है, इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सुनील जी, जहाँ पर इतना इंतज़ार किया तो वहाँ पे थोड़े और दिन क्यों ना सही। सो फिलहाल हमारी यही प्रार्थना है, हम यही दुआ करते हैं कि वो जल्दी से आपको जो चीज़ है वो मिल जाए, क्योंकि वो काम तो एटलीस्ट हमारी आने वाली है।
जी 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 जी।
फिलहाल दोस्तों यहाँ पर रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइए, आप देखते रहिए the Astro OPD, क्योंकि अभी बहुत कुछ बाकी है इस प्रोग्राम में, यानी कि जानेंगे हमारे नसीब के बारे में।
सुनील जी 18 जून को चंडीगढ़ आ रहे हैं। अगर आप सुनील जी से मिलकर अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आज ही अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। Contact nine double seven nine one four two one four two.
Break के बाद आप सभी का स्वागत है। प्रोग्राम आप देख रहे हैं the Astro OPD और हमारे साथ आज एक बार फिर से जुड़े हैं एस्ट्रोलॉजर सुनील कुमार जी। नसीब की बात चल रही है। अच्छा, आप बता रहे थे कि जैसे कई इंसान जो है ना, सब कुछ है, लग्जरी लाइफ है उनके पास, हर चीज़ अवेलेबल है, पैसा भी है, बच्चे हैं, सब कुछ है, लेकिन उसके बावजूद भी खुश नहीं है। इसका रीज़न क्या है? मीन्स खुशी किस चीज़ से प्राप्त होगी फिर?
देखिए, खुशी को डिफाइन करना कोई इतना आसान नहीं है कि खुशी किससे होगी, क्योंकि हर इंसान की प्रायोरिटी अलग अलग है।
हम्म।
कोई कहता है कि मुझे पैसे से खुशी मिलेगी, कोई कहता है कि मुझे घूमने फिरने से खुशी मिलेगी, कोई कहता है कि मुझे करोड़ों रुपए अपने आसपास इकट्ठा करना फिर मुझे खुशी मिलेगी, कोई कहता है कि मुझे बड़ी से बड़ी गाड़ी चाहिए मुझे खुशी मिलेगी, किसी को है कि मैं बंगला लूँ, मैं कोठी बनाऊँ बहुत बड़ी तो मुझे खुशी मिलेगी। खुशी की परिभाषा अलग अलग है, हर इंसान से इंसान वेरी करती है खुशी की डेफिनेशन। लेकिन इंसान को सुख कब मिलता है? भाग्य जब इंसान का साथ देता है तो इंसान को सुख मिलता है। जिस इंसान का लगन स्ट्रांग होता है उसको सुख मिलता है। लगन स्ट्रांग का मतलब होता है आपका एक नंबर जो घर है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, उसका प्लेनेट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। देखिए, पैसा जो होता है ये हम गुरु से देखते हैं, जिसका गुरु स्ट्रांग होता है उसके बाकी ग्रह अगर वीक भी पड़े हों तो भी वो इंसान जिंदगी में सिर्फ ऐश करता है और बहुत ऐश करता है, दुनिया के हर सुख उस इंसान को मिलते हैं। गुरु जो है, मैं आप कई बार बता चुका हूं, गुरु के पास बहुत ज़्यादा ज़रूरी पोर्टफोलियो आपकी ज़िंदगी है। उसमें आपके सुख भी हैं, उसमें आपका पैसा है, उसके उसमें आपकी सेटलमेंट है, उसमें आपके अपने बच्चे हैं, आपकी शादी है, आपका मैरिड लाइफ का पोर्टफोलियो भी गुरु के पास है। गुरु अगर अच्छे हों, ऐसे इंसान पहले तो बहुत अच्छी एजुकेशन ले लेते हैं, ऐसा इंसान बहुत पढ़ते हैं, पीएचडी तक कर लेते हैं। गुरु अच्छे होने की बात कर रहा हूँ। कई बार इंसान पीएचडी करने के बाद भी धक्के खाता है, एजुकेशन लेने के बाद भी धक्के खाता है, लेकिन जिनके गुरु अच्छे होते हैं, बहुत वेल प्लेस्ड होते हैं, उच्च के भी होते हैं, बड़ी अच्छी जगह पढ़े होते हैं, उनको बहुत रिस्पेक्ट मिलती है, उनको बहुत इज्जत मिलती है, पैसा उनके पीछे पीछे होता है। इन ऐसे इंसान को एफर्ट्स करने की जरूरत नहीं होती है, कम एफर्ट्स में इनके पीछे पीछे पैसा घूमता है। ये इंसान भाग्य लिखा के लेके आए हैं, ये गुरुओं के, ये अपने जो पितरों के आशीर्वाद लेके आए होते हैं। तो इनको हर दुनिया की हर सुख सुविधा मिलती है। ऐसा इंसान तो जहाँ जाके बैठ जाता है, किसी दुकान के अंदर भी चला जाए ना, तो आपने नोट किया होगा कि जैसे ही इंसान अंदर दुकान के अंदर एंटर करा, बाहर से और लोगों का आना शुरू हो गया, और क्लाइंट्स आने शुरू हो गए, और कस्टमर आने शुरू हो गए, दुकान पर रश लग गया। क्योंकि ऐसे इंसान का ऑरा ईश्वरीय ढंग से बहुत पॉजिटिव होता है, गुरु का आशीर्वाद होता है। गुरु जब सपोर्ट करता है तो दुनिया का हर सुख देता है और कमी नाम का शब्द इनकी कुंडली में नहीं होता। शुक्र की बात करूंगा, जिनके सुखों में हमेशा कमी रहती है, उनके कहीं ना कहीं शुक्र डैमेज होते हैं। अब चेक कीजिए अपनी कुंडली, अभी चेक करके देखिए, यहाँ तो शुक्र नीच पड़े होंगे या फिर शुक्र ऐसी जगह पड़े होंगे जहां उनको सपोर्ट नहीं मिल रही, या किसी ऐसे प्लेनेट के साथ पड़े होंगे जो प्लेनेट उनके अगेंस्ट होगा।
हम्म।
ऐसे लोगों को सुख नहीं मिलता, ऐसे लोगों का भाग्य बहुत वीक होता है, ऐसे लोगों को भाग्य सपोर्ट ही नहीं करता और ऐसे लोग सिर्फ घूमते रहते हैं, लेकिन उनको दवा कहीं से नहीं रास आती। शुक्र का ठीक होना बहुत जरूरी है, क्योंकि शुक्र सुख के मालिक हैं, हर चीज का सुख शुक्र के साथ जुड़ा हुआ है।
हम्म।
और सबसे जरूरी घर का सुख। आप घर के अंदर रह रहे हो, आपको सुख नजर नहीं आएगा अगर आपका शुक्र खराब है तो। आपने घर तैयार किया, आपने कोठी तैयार की, आपने बंगला तैयार किया, लेकिन आपको अंदर रहने का सुख नहीं मिल रहा।
हम्म।
शुक्र, शुक्र ठीक होना बहुत जरूरी है। अपनी आप बीवी की इज्जत कीजिए, उनकी इज्जत की, उनके साथ बिल्कुल ऑनेस्ट रहिए, बाहर कभी मत जाइए, कोई गलत काम मत कीजिए, उनके जो नोइंगली और अननोइंगली उनके अगेंस्ट हो। इसके अलावा उनको कुछ ना कुछ गिफ्ट देते रहिए और इसके अलावा उनको आपने इज्जत तो देनी ही देनी है, आपने उनकी सलाह भी लेनी है। अगर आपका शुक्र नीच का है, खराब है, तो शुक्र आपका ठीक हो जाएगा, सुख आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। क्या होता है कई बार हर चीज होने के बाद भी आप खाली खाली महसूस करते हो कि मेरे पास कुछ नहीं है, सुख नाम की चीज आपके पास ही नहीं होती है। तो इन चीज़ों को ठीक कीजिए, रेक्टिफाई कीजिए, अच्छे एस्ट्रोलॉजर के पास जा बैठिए, उनसे पूछिए, उनसे उपाय लीजिए, फिर आपकी ये चीज़ें जो आपका साथ देना शुरू करेंगी। जो घर पे बैठे रहते हैं, जो मैं कहते हैं जी मैं भाग्य को में विश्वास नहीं करता, उनका योग भी सुन लीजिए।
हम्म। जी।
जो एस्ट्रोलॉजी में विश्वास नहीं करते, जो भगवान में विश्वास नहीं करते, उनका केतु खराब होता है, केतु उनका डैमेज हुआ होता है, केतु उनका नीच का होता है, या केतु किसी ऐसी प्लेसमेंट उसकी गलत होती है। ये लोग कहते हैं जी एस्ट्रोलॉजी में कुछ नहीं रखा हुआ, भगवान क्या हमें तो पता नहीं, हम तो जो बने अपनी मर्जी से बने हैं और अपने अपने दम पे बने हैं।
जी।
दम पे नहीं बनते, उनके पीछे आशीर्वाद होते हैं, लेकिन मानते नहीं हैं। केतु जब खराब होता है लोग विश्वास नहीं करते, लोग उपाय नहीं करते। केतु खराब होता है, लोग अच्छे एस्ट्रोलॉजर के पास नहीं पहुंच पाते, वो अपने मोहल्ले में घूमते रह जाते हैं, उसके ऊपर उठ नहीं सकते। जब केतु खराब होता है तो आप सोचेंगे कि मैं जाऊंगा, मैं करूंगा, मैं करूंगा, मैं जाऊंगा, लेकिन आप जा ही नहीं सकते।
हम्म।
केतु खराब होता है आपका, ये आपका कसूर नहीं है, ये आपकी कुंडली में केतु खराब पड़ा हुआ है, आपके सही टाइम का अभी समय नहीं आया। समय आएगा आप खुद उठ के भागोगे।
जब समय ठीक आता है तो इंसान खुद भागता है। कई बार कहते हैं ना कि मैं फलां फलां डॉक्टर के पास गया था जी, मेरे को वहां से फर्क पड़ा, मैं बड़े डॉक्टर के पास घूमा है लेकिन मुझे वहां से फर्क नहीं पड़ा।
हम्म।
समय आपका आ चुका होता है, तब आपको ऐसा इंसान मिलता है जब आपकी कुंडली के अंदर आपका भाग्य जागृत होना होता है। फिर आपको ऐसे हाथ मिलते हैं, ऐसी सपोर्ट मिलती है, आपके काम बनने का टाइम आ चुका होता है। वरना लोग बैठे रहते हैं और सोचते रहते हैं कि हम जाएंगे, हम करेंगे, हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, वो सिर्फ सोचते रहते हैं। भाग्य सोचने से ही नहीं बनता, भाग्य तो आपको उठ के जाना पड़ेगा।
हम्म। जी।
और जो नदी के साथ जो बहते हैं मंजिल उनको मिल जाती है। जो नदी से उल्टा चलने की कोशिश करते हैं उनकी लाइफ में सिर्फ स्ट्रगल होती है और कुछ नहीं होता।
हम्म।
पानी के बहाव के साथ ही बहना चाहिए। पानी से कभी भी आपको उल्टी साइड जाएंगे तो आपको हमेशा स्ट्रगल ही मिलेगी, आपको बहुत जोर लगाना पड़ेगा, आपकी एफर्ट टेन टाइम्स बढ़ जाएंगे, लेकिन मंजिल आपको हासिल नहीं होगी। इसलिए आप कुंडली चेक करवाइए अपनी, किसी भी अच्छे एस्ट्रोलॉजर के करवाइए। आप मेरे पास नहीं आ सकते हैं या कोई वजह है, कुछ भी एबीसी करना है, किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजिस्ट के पास जाके चेक करवाइए कि क्यों मेरा भाग्य मेरा साथ नहीं दे रहा, क्यों मेरे हर काम में प्रॉब्लम आ जाती है, क्यों मेरे काम अटक जाते हैं, क्यों मुझे पूरा काम होते होते मेरे एंड पे मेरा काम बिगड़ जाता है।
हम्म।
क्योंकि कुंडली में आपके कुछ ग्रह ऐसे बड़े होते हैं जो आपको ये चीजें करने पे मजबूर कर देते हैं, आपके काम नहीं बनने देते।
हम्म।
कुंडली के अंदर हर राज छुपा हुआ है। ग्रहों को नेचर को समझिए, ग्रहों के नेचर को अपनाइए, जिंदगी में भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। घर पे बैठ के आपको भाग्य आप, कोई आपका नहीं बदल सकता। घर पे बैठ के कभी भाग्य चेंज किया ही नहीं जा सकता जब तक आप उठोगे नहीं। मैं तो हमेशा कहता हूं, लॉटरी अगर उस इंसान की लगती है जो लॉटरी डालता है, जो घर से निकला ही नहीं है उसको भगवान क्या देगा, उसको कुछ नहीं मिल सकता।
हम्म। डालता है तो वो बैठे बिठाए <laughs>
वो सिर्फ बातें कर सकता है, इधर के नुक्स निकाल दिए, उधर के नुक्स निकाल दिए, फलाने अमीर हो गया, टिमगाना अमीर हो गया और मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। वो इंसान सिर्फ लोगों में नुक्स निकालते हैं।
कुछ भी नहीं है।
और ये भी आपकी कुंडली में योग होता है जो आपने बैठ के नुक्स ही निकाल हैं।
जी जी। अच्छा, कहते हैं ना जो बहुत ज्यादा बोलते हैं ना वो भी कुछ नहीं कर पाते जिंदगी में सिर्फ।
जी जी जी, ऐसे लोगों को सिर्फ नुक्स निकालने के एक योग होता है, मैं आपको योग बता देता हूं।
हम्म।
जिनका गुरु खराब होता है, जिनका बुध खराब होता है, ये लोग लोगों में नुक्स निकालने का काम करते हैं, ये लोग चुगलियां करने का काम करते हैं और ये कुछ नहीं करते।
जी।
और ऐसे इंसान से गुरु हमेशा नाराज रहते हैं, बुध इनका कभी कभी सपोर्ट नहीं करता, और ये लोग हमेशा भाग्य को रोते हैं कि मेरे भाग्य में तो कुछ है नहीं है, मुझे तो कुछ मिला नहीं है, मेरी जिंदगी में तो मुझे तो ईश्वर ने कुछ दिया नहीं है।
हम्म।
जबकि सब कुछ आपकी कुंडली के अंदर होता है। आपकी कुंडली के अंदर जो दरिद्र योग बना हुआ उसको दूर कीजिए, आपकी कुंडली में जो गरीबी वाले योग बने हैं उसको दूर कीजिए।
हम्म।
मेरे बहुत केसेस में मैंने मैं अपनी केस स्टडीज में देखे हैं, गरीब से गरीब परिवार से उठा वो बच्चा कहाँ का कहाँ पहुंच गया। कुंडली में योग ऐसे थे, कुछ उपाय ऐसे मिल गए, कुछ लोग ऐसे मिल गए, कुछ हाथ ऐसे मिल गए कि इंसान ने तरक्की कर ली और बहुत ऊंचाइयों को छू लिया। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि कुंडली दिखाइए किसी अच्छे इंसान को, किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को। मैं एक बार पहले भी ये चीज़ बोल चुका हुआ हूं कि एस्ट्रोलॉजर जो होते हैं ना, जो डॉक्टर्स भी होते हैं, जो एडवोकेट्स भी होते हैं, जो कंसल्टेंट्स होते हैं ना, उनके खुद के स्टार्स बहुत ज़्यादा बुलंद होने चाहिए, क्योंकि आपको हेल्प उस इंसान से मिलेगी जिसकी कुंडली के अंदर सेवा के योग होंगे।
हम्म। लिखा हो। जी।
जी।
फिर आपको उस, उसकी हेल्प मिलेगी। जो खुद तैरना ही नहीं जानता वो आपको क्या तैरना सिखाएगा, या वो आपको क्या हेल्प कर लेगा कि आप नदी में उतरिए और आपको बचा लेगा।
हम्म।
क्योंकि नदी में जब उतरे हैं तो तैरना तो सीखना पड़ेगा, और जिसको तैरना आता है वही किसी को बचा सकता है, वरना डूबने के लिए तो बहुत नदी पड़ी हुई है।
जी।
तो इसलिए मैं कहता हूँ कि कुंडली चेक करवाइए, किसी भी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से चेक करवाइए, जरूर करवाइए।
जी बिल्कुल, इसके लिए यानी कि ये जो नंबर हमारे फ्लैश हो रहे हैं, इन नंबरों के ऊपर आप कॉल करके अपने लिए अपॉइंटमेंट आज ही ले सकते हैं। यानी कि मिलने का जो समय है वो आपको दिया जाएगा इन नंबरों के ऊपर कॉल करके, और आप मुलाकात कर सकते हैं, फेस टू फेस मीटिंग कर सकते हैं। यानी कि आपकी जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो आप बता सकते हैं हमारे एस्ट्रोलॉजर सुनील कुमार जी को। देखिए प्रॉब्लम्स हर तरह की होती है, छोटी प्रॉब्लम है, किसी को बड़ी प्रॉब्लम है, तो मीन्स इस प्रॉब्लम को यहाँ पर ज़रूरत है शेयर करने की। तो फिलहाल आपको मिल रहे हैं कि ऐसे एस्ट्रोलॉजर जो जिनके पास हर बात का, हर दुख का जिनके पास निवारण है, हल है, यानी रेमेडीज आपको बहुत ही साधारण सी बताई जाती है, नेचुरल सी बताई जाती हैं जिनको हम्म हम्म हम्म
मैं इसमें एक चीज़, हाँ कविता, मैं एक चीज़ इसमें ऐड करना चाहूँगा कि जैसे आपने कहा कि हर चीज़ का सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन जो होते हैं ये ऐसे नहीं बन जाते, बहुत स्टडी करनी पड़ती है, बहुत पढ़ना पड़ता है, समुंदर के अंदर तक आपको जो डुबकी लगानी पड़ती है, उसके बाद बहुत एक्सपीरियंस, हज़ारों कुंडलियाँ आपके हाथ से निकली होनी चाहिए, फिर इंसान को तजुर्बा आता है और फिर वो इंसान किसी है, की हेल्प कर सकता है।
जी। हम्म।
इसके साथ साथ कुंडली में, एस्ट्रोलॉजर की कुंडली में योग होना चाहिए कि ऐसी वो कुंडली जिसकी देखेगा उसको हेल्प करेगा और उसकी हेल्प उसको लग जाएगी।
हम्म।
तो ये योग होते हैं, ये ये एक कुंडली में योग होते हैं। आप कहते हैं कि आपको फर्क नहीं पड़ा फलाने डॉक्टर से, क्योंकि उस डॉक्टर से आपकी जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन नहीं होना था, योग नहीं थे, आपकी हेल्प करने के योग उसकी कुंडली में नहीं थे।
हम्म।
एस्ट्रोलॉजर की कुंडली में आपकी हेल्प करने के योग होने चाहिए, उस हेल्प से फल आना चाहिए, फिर जाके कुंडलियां जो है काम करती हैं। कि कुंडलियां कभी भी पढ़ के नहीं देखी जाती, बुक्स से, किताबों से एस्ट्रोलॉजी नहीं आती, आप किसी की मदद नहीं कर सकते।
हम्म।
गुरु आपकी कुंडली में बहुत अच्छा पड़ा हुआ है, आप जिसकी मदद करेंगे उसकी मदद बिल्कुल सार्थक होगी और उसकी आपको बदनामी नहीं मिलेगी। मैंने एक बार कर्म हानि योग की बात की थी, कर्म हानि योग आपकी कुंडली में नहीं होगा। आप जिसकी हेल्प करेंगे, अगर आप किसी के पैसे की हेल्प करेंगे तो पैसा भी आपको वापस देगा, वो विद ड्यू रिस्पेक्ट वापस करेगा। लेकिन कभी बार योग, कई बार कर्म हानि जैसे योग होते हैं, वो योग आपको सिर्फ उसके, उससे दुश्मनी मोल लेके देते हैं और कुछ नहीं लेके देते। तो तजुर्बे जो होते हैं ये बहुत बहुत साल लग जाते हैं, बहुत बहुत उम्रें निकल जाती हैं, फिर जाके तजुर्बे आते हैं।
हम्म।
हम भी अभी सीख रहे हैं, हमें, हमने भी पूरा एस्ट्रोलॉजी इतनी ईजी नहीं है और ना ही इतनी छोटी है, इतना बड़ा समुंदर है, इसके अंदर डुबकी लगा रहे हैं, रोज़ कुछ ना कुछ नई चीज़ निकलती है, रोज़ कुछ ना कुछ नया मिलता है।
जी।
तो कोशिश यही रहती है कि आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिले। मेरे पास हर क्वेश्चन का जवाब होता है, मेरे पास हर क्वेश्चन का लॉजिक होता है, लेकिन कोशिश ये रहती है कि कुछ ना कुछ नया से नया आपके लिए ढूंढता रहूं।
हम्म।
तो मैं ये चीज़ें ढूंढता रहता हूँ।
जी।
तो कुंडली की बात कर रहे थे हम, भाग्य की आज बात कर रहे थे, तो एक तो उपाय मैंने आपको बता दिया है, एक उपाय आप और कीजिए, अपने घर को साफ रखिए। जितना घर आपका साफ सुथरा नीट एंड क्लीन होगा, शुक्र उतना ही आपके घर में एक्टिवेट होगा।
हम्म।
एक चीज मैं और आपको बता दूं, जिनके घर के अंदर कच्ची जमीन नहीं होती, शुक्र उनके घर कभी खुश नहीं होते। शुक्र की सपोर्ट उनके घर को कभी नहीं मिलती, फैमिली मेंबर को कभी शुक्र की सपोर्ट नहीं मिलती। उसका उपाय मैं आपको बताता हूं। अब आप फर्श तोड़वाने से तो रहे, कच्ची जगह बनवाने से तो रहे, आजकल तो फ्लैट्स हैं, कोई फर्स्ट फ्लोर पे रह रहा है, कोई थर्ड फ्लोर पे रह रहा है, कोई टॉप फ्लोर पे रह रहा है।
क्योंकि आजकल तो वैसे ही कोई फ्लैट्स हैं या पक्के मकान सभी के। हम्म।
अपने घर के अंदर गमले रखने शुरू कर दीजिए।
हम्म।
और इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, जिनके घर में गमले पड़े होते हैं और जो लोग पानी देते हैं उनके उनके ऊपर कभी डिप्रेशन नहीं आता, चंद्र बिल्कुल ठीक रहता है उनका। उपाय में से उपाय निकल के निकाल निकाल के आपको बता रहा हूँ।
हम्म।
पहले तो गमला रखिए, उसकी मिट्टी डालिए, उसमें पौधे लगवाइए, कोई कांटे वाला पौधा मत लगाइए, पौधे लगवाइए, शुक्र आपका एक्टिवेट हो जाएगा। जब शुक्र एक्टिवेट होगा, इसके जो पौधे हैं उसके अंदर आप पानी डालिए सुबह। जो लोग सुबह और शाम पौधों को पानी देते हैं उनको कभी डिप्रेशन की बीमारी नहीं लगती। ये hundred percent, ninety nine point nine नहीं, हंड्रेड परसेंट प्रूवन चीज़ है।
हम्म।
ये कीजिए, आपको अगर आप डिप्रेशन की आपको दिक्कत है तो आप ये चीज़ कीजिए, आपका डिप्रेशन ठीक हो जाएगा।
जी बिल्कुल। फिलहाल हम बात कर रहे थे, यानी कि ये जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं, इन नंबरों के ऊपर आप अभी कॉल करके अपने लिए अपॉइंटमेंट ज़रूर ले सकते हैं। आपका कोई भी सवाल है, आप जवाब हासिल करना चाहते हैं, अपनी प्रॉब्लम है वो शेयर करना चाहते हैं, तो इनके ऑफिस आप ज़रूर विजिट कर सकते हैं। The Astro OPD अब बदलेगा नसीब, हम प्रोग्राम लेकर अक्सर यहाँ पर हाजिर होते हैं इसी समय इसी जगह पर। तो फिलहाल हमारे साथ सुनील कुमार जी, हमारे एस्ट्रोलॉजर सुनील कुमार जी, क्योंकि टाइम बहुत ही थोड़ा रह चुका है और हमारा ये एक कहते हैं ना वो नियम बन गया है कि हमने एक हमारा जो मैसेज है उसको हम ज़रूर रीड करते हैं ईमेल के ज़रिए।
जी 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 ज़रूर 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 जी
आज के हमारे जो जिन्होंने हमें ईमेल भेजा है उनमें से एक लकी सिलेक्टर हमारे हैं अमरजीत सिंह, जिन्होंने नाभा से हमें ईमेल किया है। उनका कहना है कि मेरा बेटा 28 साल का हो चुका है, लेकिन अभी तक ना तो उसकी शादी के बारे में हम कैसे सोच सकते हैं, क्योंकि वो किसी काम पर नहीं लगा हुआ, कोई काम नहीं कर रहा और वो कहना भी नहीं मानता है। हम थोड़े उसको लेकर चिंतित हैं, परेशान हैं, क्योंकि शादी के लिए कैसे हम किसी को धोखा दें।
जी। आपने नाम बताया था इनका?
अमरजीत सिंह, इन्होंने अपने बेटे के लिए भेजा है और बेटे का नाम है
अमरजीत सिंह जी। जी जी जी। इनकी जो कुंडली है ये आ, कुंडली मैंने आपकी आपके बेटे की देखी थी जी। इनकी कुंडली में सैटर्न सेवंथ लॉर्ड है। सिंपल कर देता हूं, शनि जो इनके शादी के मालिक हैं। शादी आप 30 साल तक मत सोचिए करने की, इससे पहले अगर शादी होती है तो डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा कंफर्म्ड है।
हम्म।
इसलिए आप इसके लिए मैं आपको कोई रेमेडी नहीं बताऊंगा, क्योंकि इसके लिए कोई उपाय अभी चाहिए भी नहीं है।
कोई जल्दी मत कीजिए, दो साल का टाइम अभी पड़ा हुआ है, दो साल का टाइम आप निकाल दीजिए। शादी इसकी अपने आप बहुत अच्छी फैमिली में बहुत अच्छी लड़की के साथ हो जाएगी। रेमेडी सिर्फ आपको ये करनी है इनकी सेटलमेंट के लिए, क्योंकि सेटलमेंट कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि इनकी डिस्टर्ब्ड है। इनकी सेटलमेंट के लिए मैं आपको छोटी सी रेमेडी देने जा रहा हूं, क्योंकि इनकी कुंडली में बिजनेस के योग भी हैं और नौकरी के योग भी हैं।
हम्म।
अगर तो ये नौकरी कर रहे हैं तो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये बिजनेस कर रहे हैं तो एक छोटा सा काम करना है, जो इनका ऑफिस है या दुकान है या फैक्ट्री है, जो भी ये काम करते हैं वहां पे थोड़ा सा आटा लेके अंदर वाली साइड खड़े होके दोनों दहलीजों में डाल दीजिए और ये डेली कीजिए। इनका जो बिजनेस है ये बहुत गति पकड़ेगा और बिजनेस में इनको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। शादी की चिंता बिल्कुल मत कीजिए, दो साल का टाइम अभी पड़ा हुआ है, कोई जल्दी मत कीजिए, किसी पंडित जी के कहने से या किसी और के कहने से जल्दी मत कीजिए। मैं आपको बार बार कह रहा हूं क्योंकि अभी दो साल का पीरियड पड़ा हुआ है, कोई उपाय करने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
दो साल के बाद अपने आप इनको शादी के इनके योग खुल जाएंगे और इनको बहुत अच्छी लड़की मिल जाएगी।
जी।
देखिए मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा लॉजिक बता देता हूँ। कई बार क्या होता है, जब शनि आपकी शादी के लॉर्ड होते हैं, मैरिजेस लेट होती हैं और जल्दी करनी भी नहीं चाहिए, वरना प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है।
हम्म।
इसलिए आप दो साल का वेट कीजिए, अट्ठाईस साल के में ये आपके बेटे हुए हैं, दो साल और वेट कीजिए, शादी इनकी अपने आप हो जाएगी, आपको इसकी चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है।
जी, फिलहाल ऐसी ही अगर कोई प्रॉब्लम आपके घर में भी चल रही है तो डेफिनेटली आप हमें ईमेल कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सएप मैसेज भी भेज सकते हैं और आप ही में से यानी हमारे जितने भी दर्शक हैं, हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं जो इस प्रोग्राम को देखते हैं, वॉच करते हैं, पसंद करते हैं, अपने जो सुझाव वो हमें भेजते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स हमारे साथ शेयर करते हैं, तो उन्हीं में से एक लकी को हम पर्सन को उनका ईमेल और एक जो व्हाट्सएप मैसेज रहता है वो हम अक्सर हमारे इस शो में ऐड करते हैं, यहाँ पर शेयर करते हैं, यानी कि उसके लिए भी आपकी अनुमति की बहुत ज़्यादा हमें ज़रूरत रहती है। तो अदरवाइज़ यानी कि हम ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ जी हमने सभी की ईमेल्स को यहाँ पर लेना है या सभी की प्रॉब्लम्स को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जो हमें इजाज़त देते हैं, जो जो हमें कहते हैं कि हाँ हम शेयर कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ हम उन्हीं का ईमेल जो है वो यहाँ पर रीड करते हैं। फिलहाल the Astro OPD अब बदलेगा नसीब में। समय हो चला दोस्तों आप लोगों से इजाज़त लेने का। तो सुनील जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, समय निकाला आज के लिए, थैंक यू सो मच.
शुक्रिया, धन्यवाद।
और इसके साथ दोस्तों मुझे कविता सिंह को भी दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए, अगली बार फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
सुनील जी 18 जून को चंडीगढ़ आ रहे हैं। अगर आप सुनील जी से मिलकर अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आज ही अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं।
Contact nine double seven nine one four two one four two.
सुनील जी 18 जून को चंडीगढ़ आ रहे हैं। अगर आप सुनील जी से मिलकर अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आज ही अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं।
Contact nine double seven nine one four two one four two.